हटेलो स्टूडेंट, फिस्ट अपोल, हाव रूजरेगे, लडियो और अट करेंगे, इससे पहले जो वाट रूजरेगे, उसके बारे में उसका दिस्टिबुशन के बारे में, उसकी डिमांड यूटिलाइज़न के बारे में अपने पढ़ चुके हैности उसके बाद जो आज का अपना टॉपिक है वो है ऐसे Emerging Water Problems Related Emerging Water Problems अब जैसे जैसे population बढ़ रही है population वाले चैप्टर आप लोग बढ़ चुके हो population growth rate most part of the world में बहुत ज़्यादा है बहुत ज़्यादा population बढ़ रही है population doubling time कम होता जा रहा है ठीक है तो अपने बात करें population के continuously बढ़ने से उसकी demand ज़्यादा बढ़ती है और जिससे per person availability जो water की है वो कम होती जाती है दूसरा जो availability है water की वो भी different type के जो pollution है agricultural waste से, industrial waste से, chemical pollution है organism, bio organism जो pollution है या micro organism pollution है उसकी वज़ा से water pollute होता जा रहा है तो वैसे भी जो available water है वो भी human use के लिए अपने कहा सकते हैं कि available नहीं रहता है या उसकी better quality available नहीं रहती है तो इन ही जो problems हैं, समस्याएं हैं उससे related अपने यहां पे बात करेंगे तो इसके बाल अपना जो topic है इसमें first आता है deterioration of water quality deterioration of water quality जो water quality है उसमें कमी आना और पहले अपने water quality की बात कर लेगी water quality क्या होती है उसके बाद उसमें कमी कैसे आती है उसकी बात करेंगे water quality refers to the purity of water जल की स्वश्चता से शुदता से संबंदी जल की गुनबताया water quality यह आपने कह सकते है water without unwanted foreign particles quality of water को मैं जर कैसे करेंगे कि उसमें कोई भी जो बाहरी foreign unwanted जो जल के लिए अवश्चत नहीं है वो उसमें जो element है या particle है वो उसमें mix ना हो मलब water pure हो जो भी उसका chemical composition है हाना जो अपने physical properties हैं वो maintain रहे उसमें कुछ भी foreign particle extra जो substance उसमें add ना हो उसे अपने quality of water या water quality कह सकते हैं अब होता गया है कि deterioration कैसे होता है water quality में different types के microorganism होगे chemicals होगे industrial effulence या waste होगे domestic waste होगया agricultural waste होगया या उसमें जो chemicals अपने use करते हैं तो उसकी वज़ा से जो water quality है वो deteriorate होती है जल गुनवता में हरास आता है कमी आती है जिसे अपने कह सकते हैं ठीक है और वो जो पानी है जल है वो human use के लिए अपने कह दें कि अच्छा नहीं रहता human use के लिए काम का वो नहीं रहता अगर उसे use अपने करेंगे तो different types की diseases अपने को उससे हो सकते हैं ठीक है तो अपने देखें कि जैसे different types के जो pollution है pollutants है chemical pollutants है agricultural waste है industrial waste है domestic waste है जो को किसी river में lake में या किसी water source pond हो गया तलाब हो गया उसमें mix होते हैं ठीक है तो उसकी quality को कम करते हैं mix होते हैं दो दरा से या तो उसमें salute हो जाते है गुलडशील होते है तो वो तो उसमें घुल जाते है इंडिया की जो most of river है वो इसी वज़ा से यह जो इंडिया के water source है different types की pollution मिलने से उसमें उनकी जो quality है वो water quality है वो deteriorate होई है अपने इंडिया की दो major river जो गंगा और यमुना है वो भी most polluted river में शामिल होती क्योंकि उनके किनारे बड़े बड़े शहर हैं जिसमें उनका जो sea rays है industrial effilents है वो उसमें जाकर मिलता है जिससे वो बहुत ज़दा polluted हो जाती है ठीक है इसके बाद next topic water conservation and management water conservation and management मलब जल का उसरंक्षन करना उसका प्रबंदर करना ये जिरूरत क्यों पढ़ती है जिस तरह से population increase हो रही है population की water demand बढ़ रही है पीने के लिए भी irrigation facility क्योंकि उनके लिए उतपादन जाला चाहिए crop जाला चाहिए food जाला चाहिए उसके लिए भी हो जाता है ठीक है अब बहुत सारी industry भी लगी है अब एक तो उनकी demand होगी अब उसके बाद जो उसमें वो यूज करते है वाटर यूज करने के बाद वो प्लियूट होता है तो यह तो प्लियूट हो जाता है वो तो होई जाता है उसके साथ उस कि अपने किसी वाटर सौर्स में डाल देते है तो उसके आसपास का वाटर यहां किस वाटर सौर्स में डाला गया है वो भी बियूट हो जाता है ठीक है दूसरा एक तो ऐसे कमी होती जा रही है पानी की आपने पास जो selected वाटर है यह उश्यन वाटर है जो अपने कहते कि अपने बहुत ज़दा माउंट में अपनी अर्थ के उपर मिलता है उसको फ्रेश वाटर में कंवर्ट करने के लिए उनका डिसलिकेशन करने के लिए उसका वी लबनी करने करके उसे शुद्ध जल में कंवर्ट करने के लिए जो खर्चा होता है वो बहुत जादा आता है तो उसकी अपने जो importance है वो negligible ही अपने को माननी चाहिए क्योंकि इतना खर्चा आपने नहीं कर सकते हैं अपने को करना क्या है कि जो water sources है water के जल्स त्रोथ है water sources है river है lakes है ponds है उनके water की quality को maintain रखना है उसको over utilization नहीं करना उनका pollution नहीं करना उसमें जो industrial efflates है domestic waste है agricultural waste है वो directly उसमें नहीं डालने उनको treatment करके डालना है ठीक है तो इसके साथ जाथ अपने को different types के conservation methods भी technological methods भी water conservation के करने चाहिए एक तो अपने उसको pollute ना करें और दूसरा उसको water को saving करने के जो technology है जिसमें अपने इस chapter में भी अपने पढ़ेंगे watershed management आ गया जैसे rain water harvesting आ गया recycling and reuse of water water के sustainable use के लिए अपने को ये जो technical method है water conservation के इनको अपनाने के साथ जिनके बारे में अपने आगे details में पढ़ेंगे इनको अपनाने के साथ अपने को जो एक ध्यान और देना है कि water को pollute होने से बचाना है water के pollution को अपने control कैसे करना है ये अपने को पता होना चाहिए इसके बारे में अपनी awareness होने चाहिए तो next topic अपने water pollution को control से related ही पढ़ें topic अपना prevention of water pollution prevention of water pollution अपने जल परदूशन को कैसे उसकी रोगताम कर सकते हैं कैसे उसको control कर सकते हैं उसके बारे में पढ़ना है उससे पहले अपने थोड़ा सा जो pollution है वो कहां जादा होता है कहां कम होता है या कौन कौन से रिवर जादा polluted हैं उसके किनारे कौन कौन से शेहर हैं उसके बारे में थोड़ी सी information अपने यहां ले लेतें कि जो इंडिया की major rivers है generally उसका जो reason होता है वो किसी ना किसी हिली रीजन से होता है हिली रीजन की जो अपने कहादें जियोग्राफी क्या होती है कि वहां पे जो अपने कहादें की land form होता है वो uneven होता है वो बड़खाबर जमीन होती है generally वहां पे population density है जो बहुत कम होती है वहां पे road transport facility industrial facility agriculture बहुत कम होती है तो इस वज़ा से वहां पे population density भी कम होती है और साथ-साथ industrial development या agricultural development यह सब भी वहां पे कम होता है तो वहां पे जो rivers है मेल जो भी rivers वहां से आती है उनकी water quality वहां maintain रहती है जो pollution अब वो negligible बहुत कम होता है लेकिन जैसे ही कोई river हिली रीजन से या mountain region से plain area में इंटर करती है तो plain area में क्या क्या होता है plain region में मेदानी अलाकों में agricultural development भी अपती है industries भी होती है और domestic waste भी generate होता है बहुत ज़्यादा amount में क्यों होता है क्योंकि plain area रहने के लिए सबसे suitable या favorable geographical condition प्रोवाइड करते है human के लिए इस वज़ा से वहां पे population बहुत ज़्यादा dense होती है densely populated reason होते है अब densely populated reason होते है प्लस वहां पे agriculture activities ही हो सकती है agricultural development भी बहुत ज़्यादा होता है बहुत सारी industries established होती है बहुत सारे वहां पे लोग रहते हैं तो इसकी वज़ा से वहां पे बहुत सारा domestic waste भी generate होता है अब कैसे कैसे होता है कि agriculture development करने से क्या होता है कि agriculture अपने करेंगे उसमें different types के fertilizer है pesticide है and insecticide अपने यूज करते है जब rainfall होता है तो यह जो different types के chemical है harmful chemical है वो बाट पानी के साथ बुलकर या water के साथ salute होकर वो directly water source में किसी ना किसी water source में river lakes में चले जाते है उसी तरह से industries होती है industries effluent निकलता है industrial waste निकलता है उसे भी water source में बिना treatment किये ही डाल दिया जाता है ठीक है उसी तरह से domestic waste है इसमें different types का bio जो अपका waste के अपने ठीक है वो solid waste है वो सारे का सारा भी किसी water source में जाकर मिल जाता है sea waste है वो भी किसी water source में जाकर मिल जाती है जिससे जो water है वो plute हो जाता है pollution हो जाता है अब उसका prevention करने के लिए क्या किया जाता है जो या उसकी monitoring करने के लिए central board of pollution control यह आपने कह़ें central pollution control board ऐसे है और state pollution control board इनके दवारा monitoring की जाती है different types के जो water source है लगबग 507 stations है पूरे इंडिया में यहां पे इनके दवारा जो वहां के water source है उनकी monitoring की जाती है ठीक है कि वहां पे water pollution का level क्या है किस level पे वहां पे water pollution हो रहा है तो इस related वहां पे जो monitoring की गई तो monitoring में पता चला जांच पढ़ता हाल में पता चला कि जो सबसे ज़्यादा इंडिया में pollution का source है ठीक है वो microorganism या organic organic and microorganism contamination सबसे ज़्यादा होता है organic and microorganism contamination सबसे ज़्यादा वहां पे देखने को मिला है तो इसके साथ साथ और भी different types के जैसे अपने कह दें कि जो आपका chemicals है chemical fertilizer है और दूसरे भी जो agricultural waste industry उससे भी pollution बहुत ज़्यादा होता है तो इसी base भी अगर अपने बात करें तो इंडिया की जो सबसे ज़्यादा प्लूटर्ड रिवर है वो है यमुना most प्लूटर्ड रिवर ऑफ इंडिया यमुना है यमुना रिवर सबसे अप्लूटर्ड किन दो जगाओं के बीच में है तो वो है दिल्ली और इटावा इसके अलावा जो और प्लूटर्ड रिवर है वो है जिसमें गंगा अपने बात कर लें कानपूर्से बनारसी के बीच में साबर मती एंदबाद मुसी रिवर जो है वो खैदराबाद में गंप्ती रिवर है वो लक्मनौ कुकूवं वे गई ये मदुरई में तो ये कुछ रिवर्स है जो पर्टिकुलर सिटी के पास है और वहाँ पे वो प्लूट हो गई अब ये प्लूशन की बात अपने हो गई अब इसको कंट्रॉल करने के लिए ये तो उसकीety कि बात ही कि उन्हें में मोडिय किया गई चैटूशन-क्शक्रश्ण-कंट्रोय बोर्ड ने पन पने को ये Pता चला कि कौ़ftig श जबसे ज़दा और फॉयोट हैं और कहां चरब इसको कंट्रॉल करने के लिए pollution control करने के लिए इंडिया में कुछ act बने है तो उन्हें act की अपने बात कर ले Act में 1974 Water Act जो की Protection and Control of Pollution ठीक है ये इस परपस के साथ बनाया गया था इसके लावा 1986 में Environmental Protection Act लेकिन ये act तो बनाये गए लेकिन इनका implementation ठीक दंग से नहीं हो सका इसी वज़ा से 1977 में 200 से ज़्यादा industries किसे ना किसी water source जिसमें rivers हैं, lakes हैं उसके किनारे established की गई और उससे pollution और बढ़ता गया इसी को रोखने के लिए 1977 में water source act लाया गया वो भी अपना इतना प्रभाव नहीं डाल सका तो जब अपने बात आती है prevention of water pollution की water pollution को रोखने की तो उसके लिए कनून act तो बने हुई हैं लेकिन उनका implementation ठीक दंग से नहीं हो रहा है जिससे ये समस्या continuously अपने सामने आ रही है तो करना क्या चाहिए इसके लिए सबसे जाज रूरी है कि लोगों को इसके लिए aware करना चाहिए people awareness सबसे जाज रूरी है उनको जो अपना life saving एक source है source है जिससे अपने water कह देते हैं उसको अपने कह दें कि उसका अपने sustainable use अपने long time तक आने वाल generation भी अपने उसका pure form में use कर सकें तो इसके लिए अपने को aware होना चाहिए कि अपने को pollution नहीं करना चाहिए pollution को control करने की measure अपने को अपनाने चाहिए ठीक है और इसके साथ साथ ही government को भी जो भी उसने act बनाए है या नए act बनाए है काम में बचा के रख सकते हैं उसका long run तक अपने sorry long run तक अपने उसका utilization कर सकते हैं ठीक है तो यह था आज के आपकी जो topic अपने की है इसमें अगर आप लोगों को कुछ ना समझ में आया है तो आप पूश सकते हो